आज मैं अपके लेकर आई हूँ, घर में रखे वे इंग्रीडेंट से बनने वाला बहुत ही टेस्टी बच्चों को पसंद आने वाला लंच बॉक्स की रेसिपी, इसे आप लंच बॉक्स में तो रखी सकते हैं, साथ ही साथ आप इसे कभी भी बना कर तयार कर सकते हैं, तो च कटोरी और लेंगे, तो मतलब 1.5 कटोरी के लगभग हमने पानी लिया है, और इसमें हम डालेंगे 1 कटोरी चावल का आटा, तो आप एगर 1 कटोरी चावल का आटा ले रहे हैं, तो 1.5 कटोरी के लगभग पानी डाल देंगे, जैसे ही पानी हमारा गरम हो जाए, तब हम इ मिक्स करते जाएंगे कंटिनिसली जिसे कि कोई भी लम्स या गुठली ना पड़े तो यदि की थोड़ा सा नमक भी हम इसमें डाल देंगे और इसको कंटिनिसली हम चलाते रहेंगे इसको बनाने में बहुत ज़्यदा समय नहीं लगता है आप इसको 10 मिनिट के अंदर ही बना होगा कि इसकी लम्स या फिर गुठलिया पड़ जाएंगे जो फिर खाने में अच्छी नहीं लगती और इसको कंटिनिसली चलाते रहेंगे जब तक कि एक डो जैसे ना बंद जाए तो देखें यह बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है एकदम एक डो जैसे बन गया है अब ह अभी यह गरम है और हमें गरम-गरम में ही इसका इस्तमाल कर लेना है तो आप हातों से चाहिए एक बार और मिक्स कर लें हातों में पानी लगा ले या फिर ओई लगा ले पानी से यह ज्यादा अच्छे से बनेंगे और अब हम इसके छोटी-छोटी पास्टी वगरा बनात मतला प्रेस कर देना है यह तो इस तरीके से इसमें एक सेप बन जाएगा आप इसे चाहे तो नूडल जैसे बना सकते हैं या फिर अपने मन पसंद किसी भी सेप में बना सकते हैं तो बस हलका सा पानी लगा ले और एकदम छोटी सी बॉल ले ले और इसमें हमें डिप लगा द लेना है अब यहां पर हमने एक कडाई लिए है इसमें हम इस तरह से एक छनी लगा देंगे और इसको ढग देंगे पांच मिनिट के लिए जब यह अच्छे तरह से पक जाए स्टीम हो जाए पानी बढ़ियां से उबलने लगे तो गैस का फ्लेम बिलकुल लो कर दे और इस इसे बना कर रख ले और जब बस तड़का लगाना हो तब आप इसे बना सकते हैं तो यह देखिए बढ़िया से हमारी यह 10 मिनिट के अंदर स्टीम हो जाते हैं आप हातों से टच करेंगे ना इस्टिक नहीं लगेगा और बहुत ही सॉफ्ट रहेगा तो यह बहुत चॉप की हुई एक ग्रीन चिली तो आप बच्चों के हिसाब से ले सकते हैं करी लीप्स डाल देंगे जो कि ऑप्सनल है इससे बढ़िया टेस्ट आता है साथ में बारी कटवी सिम्ला मिर्च भी हमने डाल दी है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत जदा कुकिंग न सकते हैं गाजर डाल सकते हैं जो वैजिस आपको पसंद हो वो आप यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे की टमाटार हमारे अच्छे से गल जाए सारी चीजों को अच्छे से हमें कूक कर लेना है जो टमाटार हमारे बहुत अच्छे से गल जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे एक चमस टोमेटो सास आप यहां पर हर तरह के सासे डाल सकते हैं लेकिन मैंने यहां पर केबल टोमेटो सास का इस्तमाल किया है और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से काफी बढ़ियां सास लगता है और आप यह न सोचे कि इसमें बहुत ज़दा यह लिक्विडी सा हो गया है जब आप इसे लंच बॉक्स में रखेंगे और जब यह थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब यह लिक्विड जो है बहुत अच्छे से इसमें लिप्टा रहता है और बढ़ियां सा स्वात देता है सौसिस तयार होने के बाद हमने इसमें डाल दी हमारे स्टीम की हुए पास्ते तो मार्केट से पास्ता तो हम हमेशा बनाते ही है लेकिन बच्चों को अगर आप इस तरह से बना कर देंगे रहा तो यह हेल्दी भी है और टेस्टी है तो हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है सारा प्रोसेस हमने हाइफ लेम पर किया है तो आप अपने हिसाब से फ्लेम बढ़ा घटा सकते है और इसको अच्छे से हम को खोने देंगे दो मिनिट के लिए लास्ट में थोड़ा से हम तिल डाल देंगे यह OPS नलेसे थ बनाकर खो लियाना तो आप बाहर के सारे पास्टे भूल जाएंगे और इसी तरह से बनाना पसंत करेंगे तो यहाँ पर मैंने पास्टा बनाया है रखा केले की चिप्स आप इसकी जगा पर और कुछ भी रख सकते हैं जो आपको पसंद हो और इस तरह से हमने ये पास्ता को भी असेमिल कर दिया है तो जटपट से बनने वाला ये लंच बॉक्स है जो बच्चों को पसंद आता है बनाने में आसान है और घर में रखुए एक इंग्रेडरिन से बनकर तायार हो जाता है तो अगर आपको भी ये रेसिपी थोड़ी सी भी कहीं पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा कॉमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरे लंच बॉक्स रेसिपी कैसी लगती है इसी तरह की और भी वीडियोस में डेली ही डालती रहती हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकिन दबा ले साथ ही और पर क्लिक कर ले जिसी किसी सारे नोटिफिकेशन आपको मेरे मिल सके मैं मिलती हूँ एक और इंट्रेस्टिंग और टेस्टी रेसिपीस के साथ थेंक यू थेंक्स पर वाचिंग